बोल रहे हैं। मैं बताना चाह रहा हूं आपको, अस्सी परसेंट विधायक यदि सचिन पायलट जी के साथ नहीं होंगे तो हम सचिन जी पायलट अपना दाव छोड़ देंगे मुख्यमंत्री के लिए। वो कह रहे सीएम नहीं बन सकते, दस मंत्री द, दस विधायक उनके साथ नहीं है। यदि अस्सी परसेंट विधायक सचिन पायलट आपके साथ नहीं हो तो मैं बताना चाह रहा हूं हम हमारा दावा छोड़ देंगे कि उनमें से आपने पांच लोगों को मंत्री क्यों बनाया जो दस दस करोड़ दस दस करोड़ रुपए अमित शाह से लेके आए, उनमें से पांच लोगों को तो अपने मंत्री बना दिया। और ये स्टेट तो उस टाइम में लेते तो ज्यादा बढ़िया था ना। अब ये नए नियम अब क्यों लग रहे हैं? हमारे साथियों को जब जब हमारे साथी मंत्री बन रहे थे तब तो ये नियम नहीं थे। अब मुख्यमंत्री जब किस तरीके से बोल रहे हैं, मैं बताना चाह रहा हूं आपको, अस्सी परसेंट विधायक यदि सचिन पायलट जी के साथ नहीं होंगे तो हम सचिन जी पायलट अपना दाव छोड़ देंगे मुख्यमंत्री के लिए। वो कह रहे सीएम नहीं बन सकते, दस मंत्री द, दस विधायक उनके साथ नहीं है। यदि अस्सी परसेंट विधायक सचिन पायलट आपके साथ नहीं हो तो मैं बताना चाह रहा हूं हम हमारा दावा छोड़ देंगे। तो ये फिर आप वन टू वन कराने में क्यों घबरा रहे हो? सीएलजी की मीटिंग कराओ, वन टू वन कराओ, क्यों क्यों उठे हो? कराना चाहिए इसके लिए। तो देखिए, मैं तो इसके लिए यही जानकारी चाहता हूं कि ये जो आलाकमान ने नोटिस दिए थे उन्हें तो नोटिस पर कार्रवाई हुई, और राजस्थान में जिस तरह की सिस्टम चल रहा है, ये आज दिवंगत आत्मा भंवरलाल जी जो आज उनके वहां सरदार शहर में चुनाव भी हो रहे हैं, गजेंद्र सिंह शक्तावत आज उनकी धर्मपत्नी विधायक है, कैसा लग रहा है उनको? उनके बारे में ऐसी बातें कर रहे हैं, पता नहीं निकम्मा नकारा गद्दार ये सब बोलते रहते हैं वो।
सीएम ने ऐसा बयान दिया हो।
लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूं कि सचिन पायलट साहब ये राजस्थान की सेहत के लिए उनसे बढ़िया नेता दूसरा नहीं हो सकता। और वो कह रहे हैं उनके साथ एमएलए नहीं, चार्टर प्लेन में आज ही चार एमएलए उनके साथ ही गए कल ही। एक सौ दो विधायक जो ये बता रहे हैं उनमें से तीन विधायक तो आज भी उनके साथ वहां के वहीं गए हैं। इनके इनके एक सौ दो वालों में से एक मैं खड़ा, और काउंटिंग क्यों नहीं करवा लेते? अस्सी परसेंट एमएलए सचिन पायलट साहब के साथ नहीं हो तो हम दावेदारी छोड़ देंगे। ऐसे तो ये इनके वो पैसे लेने वाले जो इनका नाम पांच लोगों को मंत्री क्यों बनाए जो दस दस करोड़ दस दस करोड़ रुपए अमित शाह से लेके आए, उनमें से पांच लोगों को तो अपने मंत्री बना दिया। और ये स्टेट तो उस टाइम में लेते तो ज्यादा बढ़िया था ना।
अब ये नए नियम अब क्यों लग रहे हैं? हमारे साथियों को जब जब हमारे साथी मंत्री बन रहे थे तब तो ये नियम नहीं थे। अब मुख्यमंत्री जब किस तरीके से बोल रहे हैं, मैं बताना चाह रहा हूं आपको, 80% विधायक यदि सचिन पायलट जी के साथ नहीं होंगे तो हम सचिन जी पायलट अपना दाव छोड़ देंगे मुख्यमंत्री के लिए। वो कह रहे सीएम नहीं बन सकते, दस मंत्री, द-, दस विधायक उनके साथ नहीं है। यदि 80% विधायक सचिन पायलट आपके साथ नहीं हो तो मैं बताना चाह रहा हूं हम हमारा दावा छोड़ देंगे। तो ये फिर आप वन टू वन कराने में क्यों घबरा रहे हो? सीएलजी की मीटिंग कराओ, वन टू वन कराओ, क्यों क्यों उठे हो? कराना चाहिए इसके लिए। तो देखिए, मैं तो इसके लिए यही जानकारी चाहता हूं कि ये जो आलाकमान ने नोटिस दिए थे उन्हें तो नोटिस पर कार्रवाई हुई, और राजस्थान में जिस तरह की सिस्टम चल रहा है, ये आज दिवंगत आत्मा भंवरलाल जी जो आज उनके वहां सरदार शहर में चुनाव भी हो रहे हैं, गजेंद्र सिंह शक्तावत आज उनकी धर्मपत्नी विधायक है, कैसा लग रहा है उनको? उनके बारे में ऐसी बातें कर रहे हैं, पता नहीं निकम्मा नकारा गद्दार ये सब बोलते रहते हैं वो।
सीएम ने ऐसा बयान दिया हो।
लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूं कि सचिन पायलट साहब ये राजस्थान की सेहत के लिए उनसे बढ़िया नेता दूसरा नहीं हो सकता। और वो कह रहे हैं उनके साथ एमएलए नहीं, चार्टर प्लेन में आज ही चार एमएलए उनके साथ ही गए कल ही। 102 विधायक जो ये बता रहे हैं उनमें से 3 विधायक तो आज भी उनके साथ वहां के वहीं गए हैं। इनके, इनके 102 वालों में से एक मैं खड़ा, और काउंटिंग क्यों नहीं करवा लेते? 80% एमएलए सचिन पायलट साहब के साथ नहीं हो तो हम दावेदारी छोड़ देंगे। ऐसे तो ये इनके वो पैसे।